Hello everyone, friends, first of all good morning all of you. Friends, आज current affairs के विषय में हम लोग डिस्कस करेंगे। एक छोटी सी टॉपिक लेके आए हैं, तो इसके विषय में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि सीबीआई के नए निदेशक किसे नियुक्त किया गया है, इनके विषय में हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो सीबीआई के जो नए निदेशक हैं फ्रेंड्स, वो हैं सुबोध कुमार सुबोध कुमार जायसवाल जी बनाए गए हैं सीबीआई के नए निदेशक, और यही हैं जो आप जिनको देख रहे हैं, यही हैं सीबीआई के नए निदेशक। अब हम इनके विषय में देखते हैं फ्रेंड्स। आईपीएस सुबोध कुमार जायसवाल को केंद्रीय जांच केंद्रीय जांच ब्यूरो, जिसे हिंदी में हम लोग बोलते हैं केंद्रीय जांच ब्यूरो, और इंग्लिश में होता है ये सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन होता है, का निदेशक नियुक्त किया गया है। इन्हें दो साल की अवधि के लिए डायरेक्टर डायरेक्टर बनाया गया है इन्हें। तो आईपीएस सुबोध कुमार जायसवाल को केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई का निदेशक नियुक्त किया गया है। इन्हें दो साल की अवधि के लिए डायरेक्टर बनाया गया है। केंद्रीय मन, केंद्रीय मंत्रिमंडल केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने अनुशंसित पैनल के आधार पर उनकी नियुक्ति को मंजूरी दी है। प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाले इस पैनल में भारत के मुख्य न्यायाधीश के साथ साथ लोकसभा में विपक्ष के नेता भी शामिल होते हैं। सुबोध कुमार सुबोध कुमार जायसवाल 1985 बैच के भारतीय पुलिस सेवा में आईपीएस अधिकारी हैं। इससे पहले वह महाराष्ट्र के पूर्व पुलिस महानिदेशक थे। वह वर्तमान में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं। आपको बता दें कि तत्कालीन पदाधिकारी ऋषि कुमार शुक्ला जो दो साल के कार्यकाल के बाद चार फरवरी को सेवानिवृत्त हुए थे। फ्रेंड्स, यदि इससे पहले एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ऋषि कुमार शुक्ला इससे पहले सीबीआई के निदेशक कौन थे, तो आप ये ऋषि कुमार शुक्ला थे, इनके विषय में जानते रहिए। अब नए निदेशक कौन हुए हैं? सुबोध कुमार जायसवाल हुए हैं। और ये वर्तमान में क्या थे, क्या है ये, तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं। उनकी सेवानिवृत्ति उनकी सेवानिवृत्ति के बाद सीबीआई निदेशक का पद खाली है। 1988 बैच के आईएएस अधिकारी प्रवीण सिन्हा कार्यवाहक निदेशक का पद संभाल रहे हैं।
तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, एक छोटी सी जानकारी आपको देना था। फ्रेंड्स, एक और क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि सीबीआई के जो नए निदेशक हैं सुबोध कुमार जायसवाल जी, कभी-कभी ये पूछ सकता है कि सीबीआई के इससे पहले कौन थे, तो ऋषि कुमार शुक्ला, जैसा कि हमने आपको बता ही दिया। एक और क्वेश्चन पूछ सकता है फ्रेंड्स, इसी से बनता है कि इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आप जानते रहिएगा इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, नई दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में है, तो ये भी जानते रहिएगा। और इसकी स्थापना कभी-कभी ये भी पूछ सकता है फ्रेंड्स कि सीबीआई की जो है स्थापना कब हुई थी, तो इसके बारे में भी जानते रहिएगा, जिसे सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन कहते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 1963 को हुई थी, ये भी आप जानते रहिएगा, क्योंकि वनडे एग्जाम में अक्सर या लोअर में अक्सर ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, एक और इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन है कि फ्रेंड्स कभी-कभी ये भी एग्जाम में देखने को मिलता है कि S P E, S P E का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसके बारे में जानते रहिएगा, special police establishment, special police establishment ये होता है, इसका गठन किया गया था। इसके बारे में हम थोड़ा सा बता दें सीबीआई के विषय में। फ्रेंड्स, सीबीआई का इसको हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय जांच ब्यूरो भी कहते हैं। सीबीआई भारत सरकार की एक प्रमुख एजेंसी होती है। यह आपराधिक एवं राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े हुए विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के मुद्दों को वो देखती है, विभिन्न प्रकार के मामलों की जांच करती है। इसका मुख्यालय हमने आपको बता ही दिया, नई दिल्ली, भारत। स्थापना इसकी 1963 को हुआ था। फ्रेंड्स, इसकी स्थापना जो थी ये दूसरे विश्व युद्ध, इसकी सीबीआई की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो ये दूसरे विश्व युद्ध के दौरान वर्ष 1941 में, कब, तो आप जानते रहिएगा वर्ष, वर्ष 1941 में, वर्ष 1941 के में ब्रिटिश भारत के युद्ध विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ वॉर में एक विशेष पुलिस की स्थापना हुई थी, जिसके विषय में अभी हमने जिक्र किया था, यानी एसपीई यही था, स्पेशल, स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट, इसे एसपीई का गठन किया गया था, ताकि युद्ध से संबंधित जो खरीद मामलों में जो रिश्वत और भ्रष्टाचार के जो आरोप की जांच की जा सके। दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस स्थापना अधिनियम यानी इसे दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट यानी DSPE act 1946, friends 1946 में को लागू किया गया था। ये, ये ऐसा होता है फ्रेंड्स कि भारत सरकार के जो, जो अलग-अलग जो अंग होते हैं, विभिन्न विभाग जो होते हैं, उनमें किसी प्रकार की कोई करप्शन या उसके विषय में कोई जानकारी यदि आवश्यकता है तो एक इसको एक विशेष एजेंसी के रूप में इसकी औपचारिकता की शुरुआत की गई थी। वर्ष 2014 में फ्रेंड्स, वर्ष 2014 में सीबीआई के जो निदेशक की नियुक्ति, नियुक्ति हुई थी वो डीएसपीई, जिसके विषय में अभी हमने बताया था आपको, डीएसपीई, डीएसपीई जिसे हम अभी हमने आपको बताया कि दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट, वर्ष 2014 तक सीबीआई के निदेशक डीएसपीई वर्ष में लोकपाल अधिनियम में सीबीआई निदेशक की नियुक्ति के लिए एक समिति का प्रावधान किया गया था। हम आपको दोबारा बताते हैं इसके विषय में कि वर्ष 2014 में यानी 2014 में आपको इसकी स्थापना के इसकी मैं इसकी नियुक्ति के विषय में बता रहा हूँ किस प्रकार से पहले होता था। वर्ष 2014 तक इसकी सीबीआई के जो निदेशक की नियुक्ति होती थी वो डीएसपीई के अंतर्गत होता था, डीएसपीई। अब जानते रहिएगा डीएसपीई डीएसपीई अधिनियम 1946, 1946, 1946 के आधार पर की जाती थी। वर्ष 2014 में लोकपाल अधिनियम ने सीबीआई के जो निदेशक की नियुक्ति के लिए एक समिति का प्रावधान किया। कब किया? वर्ष 2014 में लोकपाल अधिनियम। कब किया गया था? लोकपाल अधिनियम, जानते रहिएगा। लोकपाल अधिनियम ने सीबीआई निदेशक की नियुक्ति के लिए एक समिति का प्रावधान किया और जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं फ्रेंड्स, जानते रहिएगा, इसके अध्यक्ष होते हैं पीएम होते हैं, यानी हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी होते हैं। तो ये थी इससे कुछ इससे कुछ जुड़ी हुई जानकारी जिसको आप तक पहुंचाना था। Thank you for my watching video. मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए। Thank you.